Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 2 की evs book chapter 23 animals. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर है animals. Look around and you will see many animals. अपने चारों तरफ आप देखिए और आप बहुत सारे animals को देखेंगे। We keep some animals as pets. हम लोग कुछ animals को पेट के तौर पे रखते हैं यानी कि पालते हैं। We keep them in our house और हम उन्हें अपने घर में रखते हैं। They are our friends और वो हमारे फ्रेंड्स होते हैं। We must take care of them और हम लोगों का उनका ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए जो पेट animals हैं तो क्या सब हो जाएगा, डॉग, कैट, रैबिट और पैरट। उसके बाद है we keep some more useful animals on the farm. कुछ useful animals होते हैं जिन्हें हम फार्म में रखते हैं। They are called domestic animal और ये डोमेस्टिक animals कहलाते हैं। तो देखिए domestic animals में कौन-कौन से हैं, तो बुफेलो है और उसके बाद गॉट और काउ, हॉर्स। उसके बाद देखिए there are some animals that are found in jungles. कुछ animals ऐसे होते हैं जो जंगल में पाए जाते हैं। They are called wild animals और ये wild animals कहलाते हैं। You can see them in a zoo और आप इसे ज़ू में देख सकते हैं। तो देखिए wild animals, तो देखिए बियर है और ये है लायन और ये है हिपोपोटामस। उसके बाद some animals are big and some are small. कुछ animals बिग होते हैं, कुछ स्मॉल हो, स्मॉल होते हैं और some are tall and some are short. कुछ टॉल होते हैं, कुछ शॉर्ट होते हैं। Some live in water, some live on land and water. तो कुछ वाटर में रहते हैं और कुछ लैंड एंड वाटर दोनों में रहते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये है बिग एनिमल, ये है स्मॉल, ये है टॉल और ये है शॉर्ट। और ये देखिए ये जो है फिश, ये वाटर में लिव ओनली इन वाटर। और ये है तो ये फ्रॉग और हिपोपोटामस तो live in water and on land दोनों में रहते हैं। Different animals eat different kinds of food. Different animals जो होते हैं वो डिफरेंट तरह के फूड खाते हैं। Some animals are plant eaters. कुछ जो animals होते हैं वो प्लांट ईटर्स होते हैं यानी कि वो प्लांट्स ही खाते हैं। जैसे कि हो गए elephants, camels, giraffes, zebras, cows, goats, sheep, deer eat grass, leaves and plants. तो ये सारे जो होते हैं ये ग्रास, लीव्स एंड प्लांट्स खाते हैं। Some animals are flesh eaters.
Tigers, lions, jackals, hyenas, hawks, vultures eat flesh of other animals. तो कुछ animals होते हैं जो फ्लैश ईटर्स होते हैं, तो जैसे कि tiger, lion, jackal, hyenas, hawks, vulture, तो ये सारे जो होते हैं ना, तो ये दूसरे animals जो होते हैं अदर animals, उसके फ्लैश खाते हैं, यानी कि उनका जो मांस होता है मार के उन्हें खाते हैं, या मरा हुआ होता है तो उन्हें भी खाते हैं। अब यहाँ पे है कि names of young ones of a few animals. अब यहाँ पे कुछ animals के यंग वंस को बताना है आपको। तो यंग वंस यानी कि बच्चे, जो animals के जो बच्चे हो गए उन्हें हम क्या कहेंगे। तो जैसे कि बियर हो गया, तो बियर के बच्चे को हम कब कहेंगे। कैट के किटन, काउ कब, काल्फ, डॉग को पपी, डियर को फाउन, उसके बाद हॉर्स है तो उसको उसको हम कहेंगे फॉल या कॉल्ड। उसके बाद है हैन के बच्चे को चिकन, लायन के बच्चे को कब, शिप के बच्चे को लैम्प और स्वान के बच्चे को सिग्नेट। उसके बाद है डक के बच्चे को डकलिन, गॉड के बच्चे को किड, उसके बाद टाइगर के बच्चे को कब, वुल्फ के बच्चे को कब। तो देखिए इसी तरह से हम इसे लिखेंगे। ये वाला जो है इसे हम याद करेंगे, ठीक है। आपको इसे याद करना है, लिख के और याद करना है। उसके बाद है यहाँ पे कि the cries of some animals are given below. अब यहाँ पे कुछ animals के जो है ना क्राइज दिए गए हैं, यानी कि वो कैसे बोलते हैं तो वो लिखना है आपको, यानी कि याद करना है जो दिया गया है उसे। तो टाइगर्स का क्या हो जाएगा, ग्रॉल, लायंस का रोर, यानी कि लायंस जो होते हैं वो दहाड़ते हैं, रोर करते हैं। एलिफेंट्स का ट्रम्पेट। उसके बाद है हॉर्स का, हॉर्स का क्या हो जाएगा, नी। काउस का मुँह, डंकीज का ब्रे, शिप का बा, मंकीज का चैटर, डॉग्स का बार्क, कैट्स का म्यू, उसके बाद है डक्स का क्वैक और क्रोज का काउ। ठीक है, इसी तरह से आपको इसे याद करना है। उसके बाद है थिंग्स we have learn, तो हम लोगों ने क्या सीखा। तो देखिए pet animals are kept in our houses, जो पेट animals होते हैं उन्हें हम अपने घर में रखते हैं। Domestic animals are kept in farms, और डोमेस्टिक animals को फार्म में रखते हैं। Wild animals are found in jungles, और wild animals जो होते हैं वो जंगल में पाए जाते हैं। The animals are of different sizes, और animals जो होते हैं वो डिफरेंट साइज़ के होते हैं। Food habits of animals are not the same, और animals के जो फूड हैबिट होते हैं तो वो सेम नहीं होते, अलग-अलग होते हैं। Babies of animals have different names, तो animals के जो बेबी होते हैं उनका नाम भी अलग-अलग होता है।
Animals cries have different names. और animals जो बोलते हैं, उनका जो आवाज़ निकलता है क्राइज, वो भी उसके भी डिफरेंट नेम्स होते हैं, अलग-अलग होते हैं। उसके बाद है did you know, क्या तुम जानते हो, the cheetah is the fastest land animal. जो चीता होता है वो फास्टेस्ट लैंड एनिमल कहलाता है। The lion is the king of the jungle. और लायन जो होता है वो किंग ऑफ जंगल कहलाता है, यानी कि जंगल का राजा कहलाता है। The camel is the ship of desert. तो ये क्या होता है, कैमल जो है वो शिप ऑफ डेजर्ट कहलाता है, यानी कि डेजर्ट का शिप कहते हैं हम लोग। इसके बाद देखिए ये तो हो चुका है, अब हम एक्सरसाइज बनाएंगे। अब देखिए क्वेश्चन है कि name two animals that we keep as pets. अब दो एनिमल का नाम बताना है आपको जो कि जिसे हम पेट के तौर पे रखते हैं, यानी कि पालते हैं। तो क्या हो जाएगा, कैट और डॉग। उसके बाद है कि name two domestic animals. Two domestic animals का नाम बताना है, तो क्या सब हो जाएगा, काउ और गॉट। इसके बाद है कि name two wild animals, wild animal का नाम, तो लायन और tiger. Name two plant eaters, जो प्लांट खाते हैं तो उनका नाम बताना है, तो हॉर्स हो जाएगा और काउ। इसके बाद देखिए name two flesh eaters, flesh eaters का नाम बताना है आपको, तो क्या सब हो जाएगा, लायन और टाइगर। ठीक है, इस तरह से हम लिखेंगे। उसके बाद है match the two columns, two columns को मैच करना है। तो देखिए इसमें है एडल्ट्स और इधर है बेबीज़। तो टाइगर, टाइगर के बेबी को क्या कहेंगे हम, यहाँ पे कब कहेंगे। इसके बाद है डियर, तो डियर के बेबी को फाउन। इसके बाद है काउ, तो काउ के बेबी को काल्फ। इसके बाद है हॉर्स के बेबी को, तो हॉर्स के बेबी को हम कहेंगे फॉल या कॉल्ट। इसके बाद है कैट के बेबी को किटन। ठीक है, तो इसी तरह से इसे मैचिंग करना है। अब यहाँ पे है all the statements are incorrect, write them correctly. अब ये सारे स्टेटमेंट्स जो हैं वो इनकरेक्ट है, इसे आपको करेक्टली लिखना है। तो fish can live in water and on land. जो फिश होता है वो वाटर और लैंड दोनों में रह सकता है। तो क्या इसे लिखेंगे हम करेक्ट स्टेटमेंट बना के, fish can only live in water. Fish जो है वो ओनली वाटर में ही रहता है। इसके बाद है कि tiger is a plant eater. जो टाइगर है वो प्लांट ईटर है तो नहीं है, tiger is a flesh eater. Horses trumpet and donkeys chatter, तो क्या हो जाएगा, ये भी गलत है। तो horse neigh and donkeys bray.
ठीक है, इस तरह से इसे लिखेंगे। उसके बाद है यहाँ पे कि a baby goat is called a lamb. तो बेबी गॉट जो होता है तो हम उसे लैम्ब कहते हैं। तो a baby goat is a called a kid, तो हम उसे किड कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपको लिखना है। अब यहाँ पे है solve the riddles, riddles solve करना है। I am an animal having five letters, मैं एक एनिमल हूँ जो कि फाइव लेटर्स, फाइव लेटर्स का हूँ। I have stripes over my body, और मेरे पूरे बॉडी पे स्ट्राइप्स है। You find me at road crossing, आप मुझे रोड क्रॉसिंग में फाइंड कर सकते हैं। What am आई, मैं क्या हूँ? तो क्या हो जाएगा? जेबरा। तो जेबरा को आप देखेंगे कि ये जो है फाइव लेटर्स का होता है और इसके पूरे बॉडी पे स्ट्राइप्स होता है और आप इसे रोड क्रॉसिंग में भी आप देख सकते हैं। तो इसे हम जेबरा लिखेंगे। उसके बाद है यहाँ पे I am a pet, मैं एक पेट हूँ। I have two legs, मेरे टू लेग्स हैं। I can copy what you say, मैं कॉपी कर सकता हूँ जो आप कहते हैं। तो क्या हो जाएगा? पैरट। तो पैरट जो है वो सारे को कॉपी कर लेता है जो भी आप कहेंगे। उसके बाद है I am a wild animal, मैं एक वाइल्ड एनिमल हूँ। I am a flesh eater, मैं एक फ्लैश ईटर हूँ। I am the national animal of India, और मैं नेशनल एनिमल हूँ इंडिया का। तो क्या हो जाएगा? टाइगर। इसके बाद है I am a domestic animal, मैं एक डोमेस्टिक एनिमल हूँ। I give you milk, मैं तुम्हें गिव मिल्क देता हूँ। और उसके बाद है my my cry is called moo, और मेरा जो क्राई है वो मू कहलाता है। तो क्या हो जाएगा? Cow. I am a pet, मैं एक पैट हूँ। I am fond of mice, fish and milk, और मुझे बहुत ही प्यार है माइस से, फिश से और मिल्क से। तो हम इसे क्या कहेंगे? कैट। ठीक है, तो इस तरह से इसे लिखेंगे। अब यहाँ पे है एक्टिविटी, तो इसमें क्या करना है? Draw the animals that you go to see in a zoo. अब देखिए आपको एनिमल का, एनिमल को ड्रॉ करना है। जो आप जू जाते हैं तो वहाँ पर आप जब देखते हैं उन्हें तो कौन-कौन से एनिमल को देखते हैं उन्हें आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है। ठीक है, तो इसे आप कर लेंगे। तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए, ताकि सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.